लेंस या नेत्र भिंग और द्रिष्टी पटल इनके बीज का अंतर स्थाई होता है द्रिष्टी पटल पर वस्तु की प्रतिमा संसादित करने का एक ही उपाय है नेत्र भिंग का अकरम समायोजित करना दूर तम वस्तु देखते समय नेत्र भिंग चप्टा होता है और लेंस का नाभिय बढ़ जाता है हम जब नजदीक की चीजे देखते हैं तब नेत्र भिंग उबढ़ता है और लेंस का नाभिय अंतर कम होगा अता हमसे ये अंतर कम या ज्यादा हो तो भी वस्तू स्पष्ट देख पाने के लिए हम समर्थ हो जाते हैं ना भी अंतर में जरूरत के अनुसार परिवर्तन करने की हमारी लैंस की क्षमता को समायोजन शक्ती या समंजन क्षमता कहते हैं निरोगी नेतर उसे जिस न्यूनतम दूरी पर रखी कोई वस्तू बिना किसी तनाव के अत्यादिक सपष्ट देखी जाती है उसे सुश्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी कहा जाता है वस्तू के उस थान को नेतर का निकट बिन्दू भी कहते हैं किसी सामान्य द्रिष्टि के तरुण वैस्क के लिए निकट की आँख से दूरी लगबक 25 सेंटिमेटर होती है नेत्र के जिस ज्यादा से ज्यादा अंतर तक की कोई वस्तू हम सुस्पष्ट देख सकते हैं उसे सुस्पष्ट दरशन की दूरतम दूरी कहते हैं वस्तू के स्थान को नेत्र का दूरबिंदू कहते हैं सामान या निरोगी इंसान के नेत्रों के लिए ये दूरबिंदू अनंत दूरी पर होता है द्रिश्टी दोश कोई व्यक्ति निकट रखी वस्तूओं को तो आसानी से देख पाता है किन्तु दूर रखी वस्तूओं को सुस्पष्ट नहीं देख पाता यहाँ नेत्र में अपवर्तन संबंधी दोश होता है इसे ही लगू दृष्टी अत्वा निकट दृष्टिता कहते हैं ये दो कारणों से हो सकता है एक अभिनेत्र लेंस की वक्रता का अत्यधिक होना नेत्र भिंग के पास के नजदी की मास पेशिया शिधिल नहीं हो पाते हैं इसलिए लेंस की प्रसारण क्षमता ज्यादा रहती है दो नेत्र गोलक लंबे होने के कारण नेत्र भिंग और दृष्टी पटल की आपसी दूरी बढ़ जाती है उपयूत क्षमता के अवतल लेंस के चश्मे का इस्तमाल करके दृष्टी दोष्ट का निवारण कर सकते हैं ये लेंस प्रकाश का अपसरण करके नेत्र की रेटिना तक लाते हैं बाद में नेत्र भिंग या लेंस का प्रसरण होकर प्रतिविम दृष्टी पटल पर तयार होता है आउतल लेंस का नाभी अंतर रिन होता है अतहा निकट द्रिश्टी दोश के नेत्रों के लिए रिन शक्ति का चश्मा होता है दोश की प्रमान के अनुसार अलग-अलग नेत्रों के लिए आउतल लेंस की शक्ति भिन भिन होती है दीरगद द्रिश्टी दोश, Farsightedness, Hypermetropia कोई व्यक्ति दूर की वस्तूओं को तो सुस्पष्ट रूप से देख पाता है परंतु निकट रखी वस्तूओं को सुस्पष्ट नहीं देख पाता ऐसे दोश को दूर द्रिश्टिता या दीरगद द्रिश्टी दोश कहते हैं अर्थात व्यक्ति का निकट बिन्दू सामाने 25 सेंटिमिटर नहों कर दूर होता है ऐसी व्यक्तियों में वस्तू की प्रतिमाद द्रिश्टी पटल के पीछे बनती है ये दो कारणों से होता है एक नेतर की द्रिश्टी पटल और लेंस की वक्रता कम होने के कारण अभिसारी लेंस की शक्ति कम हो जाती है और दो, नेत्र गोलक उभड जाने से लेंस और द्रिष्टी पटल की आपसी दूरी घट जाती है इस दोश को दूर करने के लिए उचित नाभिय अंतरवाला उत्तल लेंस युक्त चश्मे का इस्तमाल होता है फिर नेत्र के लेंस के कारण अभिसरण होकर प्रतिमा द्रिष्टी पटल पर तयार होती है उत्तल लेंस का नाभिय अंतर धन होता है इसलिए दूर द्रिष्टिता दोश की आँखों को धन शक्ती का चश्मा होता है जरादूर द्रिष्टिता, प्रेस बायोपिया सामान ने तहा 40 वर्ष की उम्र के बाद अधिकांश व्यक्तियों को जरादूर द्रिष्टिता का दोश महसूस होता है जब छोटे अक्षर सुस्पष्ट दिखने में कठना ही आती है, फोन का संदेश पढ़ना भी कठिन होता है सामान ने तया बढ़ती उम्र के साथ आँखों की समन्यन शक्ति कम होती जाती है नेत्रों के पास वाले लेंस की मास पेशियां लेंस का ना भी अंतर बदलने की शक्ति गवा देते हैं निकट बिंदू दूर हट जाता है, इसके कारण बयस्क आदमियों को नजदिक की वस्तुएं सुस्पष्ट दिखाई नहीं देती जरादूर दृष्टिता उम्र बढ़ने की प्रक्रिया के कारण होता है लगुद दृष्टिता इससे अलग होती है जो नेत्रगोल के आकार और अनुवनशिक्ता और इर्दगिर्द के माहोल पर अवलंबित होती है ऐसे माना जाता है कि जरादृष्टिता आपके लेंस धीरे-धीरे मोटे होने और समंझन क्षमता कम होने के कारण होता है कभी-कभी कुछ लोगों में दोनों प्रकार के दोष्ट अर्थाद दीरग दृष्टिता एवं लगुद रिष्टिता भी पाये जाते हैं यह दोष्ट दूर करने के लिए उन्हें द्वी-फोकसी लेंस या बाये-फोकल लेंस की आवश्टिता होती है ऐसे लेंसों में उपरी हिस्सा आउतल होकर निकट दृष्टिता दोष्ट दूर करता है तो निचला हिस्सा उत्तर लेंस होता है जो दूर दृष्टिता दूर करता है